Hey guys, welcome back to at the rate doctor study. Guys this is Manjeet and आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं charak samhita के आठवें अध्याय जो कि Indriyopakramaniya adhyay है। पिछले वीडियो में हम लोग ने सातवें अध्याय अर्थात नववेगान धारणीय अध्याय के बारे में बात किया था, जिसमें हम लोग ने वेगों के बारे में बात किया था कि कौन से धारणीय वेग होते हैं तथा कौन से अधारणीय वेग होते हैं। इस अध्याय में हम बेसिकली बात करने वाले हैं इंद्रियोपक्रमणीय, जिस तरह से नाम बताया गया है उसके अनुसार ही हम दो विषय में बात करेंगे। एक इसमें इंद्रिय के बारे में बताया गया है तथा दूसरी चीज इसमें सद्वृत्त वर्णन देखने को मिलता है। तो हम इनके बारे में पूरा डिटेल में आज पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आठवें अध्याय के साथ, जिसमें सबसे पहला हमारा जो टॉपिक आता है इंद्रिय पंच पंचक। इंद्रिय पंच पंचक का अर्थ क्या बताया गया है कि हमारे शरीर में जो है पांच इंद्रियां होती हैं। अब ये जो पांच इंद्रिय हैं उन पांच इंद्रियों के पांच द्रव्य हैं। अब ये पांच इंद्रियों के पांच अधिष्ठान हैं और इन पांच इंद्रियों के पांच आश्रय हैं और साथ ही साथ इनके पांच अर्थ हैं। तो इस तरह से जो हमारे पांच इंद्रियां हैं उनके पांच द्रव्य, पांच अधिष्ठान, पांच आश्रय और पांच अर्थ, ये सारी चीजें बताई गई हैं। साथ ही साथ पांच बुद्धियां बताई गई हैं। तो इस प्रकार से बताया जाता है कि हमारे जो शरीर है उसमें जो हमारे इंद्रियां हैं वो फाइव के फॉर्म्स में रहती हैं, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं इंद्रिय पंच पंचक या फिर ग्रुप्स ऑफ फाइव इंद्रियाज बोलते हैं। ठीक है, सबसे पहली चीज इसमें आती है जो है कि मन संबंधी विचार। मतलब कि सबसे पहले इंद्रिय की बात करने से पहले हम लोग सबसे मेन इंद्रिय जो कि हमारा मन है, जिसको अति इंद्रिय भी कहा जाता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो क्या बोला गया है कि जो मन है इसको अति इंद्रिय भी कहा जाता है, साथ ही साथ मन की जो संज्ञा है उसको सत्व भी कहा जाता है और इसको चेतस भी कहते हैं। तो इस तरह से हमें तीन इसके पर्याय देखने को मिल चुके हैं। क्या क्या? अतीन्द्रिय, सत्व और चेतस। अब क्या बोला गया कि ये जो मन इंद्रिय है वो चक्षु आदि जो इंद्रिय है इनके जो ग्राह्य अर्थ है, जैसे कि सुखादि विषय, जैसे चक्षु हो गया तो उसका ग्राह्य अर्थ क्या है? रूप है। इस रूप को आत्मा के साथ संयोग करने से जो चेष्टा मतलब कि व्यवहार आता है, वो व्यवहार लाने का काम किसका होता है? मन का होता है। एवं इंद्रियों के व्यापार तथा इंद्रिय जन्य प्रत्यय मतलब कि ज्ञान में कोई भी जो हमें ज्ञान होता है उसका कारण मन ही होता है। तो दो चीज मन करता है कि जो भी इंद्रिय के अर्थ हैं उनको आत्मा तक पहुंचाने मतलब कि उनका ज्ञान कराने में मन मदद करता है। इसी कारण से यह मन जो है कारण और प्रेरक होता है। इसके बाद हम बात करते हैं कि मन के एकत्व का विवेचन, मतलब कि यहाँ पे हमें ऐसा लगता है कि मन अनेक हैं, क्योंकि एक ही साथ हमें ऐसा प्रतीत होता है कि बहुत सारे कार्य होते हैं, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता। ये जो मन है ये क्या है? एक ही है। तो वही बताया गया है कि जो मन है उसका जो अर्थ है, जैसे कि चिंत और विषय जो विचार है, ये सब क्या है? इसके अर्थ हैं। तो इनके व्यभिचार से मन एक होने पर भी अनेक रूपों का प्रतीत होता है। मतलब बोलना यही चाहता है कि मन जो है ये एक ही है, लेकिन बहुत सारे अनेक अनेक कार्य करने के कारण हमें ऐसा प्रतीत होता है कि मन अनेक है, लेकिन मन जो है इसकी संख्या हमेशा एक ही बतलाई गई है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं सत्वादि प्रकृति का निर्धारण कि कैसे मन की सत्वादि जो प्रकृति है, हम लोग ने देखा कि मन में तीन प्रकृति होती है, राजस, तामस और सत्व। इसमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी प्रकृति है मनुष्य की, तो उसके लिए बताया गया कि जिस सत्व आदि गुण से मन बार बार युक्त होता हुआ पुरुष का अनुवर्तन करता है उसी को महर्षि जो बाहुल्यानुष है उनके कारण क्रमशः सात्विक, राजस या तामस कहते हैं। मतलब यहाँ पे बोला क्या गया है कि जो मन है ज्यादा समय तक जिस गुण से युक्त रहेगा हम बोलेंगे कि उसी की प्रकृति का वो बाहुल्य है या फिर उसी गुण की बहुलता है। जैसे कि अगर एक मनुष्य में जो उसका मन है ज़्यादा समय तक अगर रजस गुण के साथ है तो हम उसको राजस प्रकृति का बोलेंगे, अगर वो सत्व गुण के साथ है तो सात्विक प्रकृति का कहेंगे, एंड अगर वो तामस गुण के साथ है तो तामस प्रकृति। मतलब वही यहाँ पे भी बताया गया कि जिसका मन अधिक समय तक सत्व गुण प्रधान रहता है उसे सात्विक कहते हैं, वैसे ही जब वो रजस गुण प्रधान रहेगा तो उसे राजसिक कहेंगे। तो इसके अनुसार हम क्या करते हैं, किसी के भी सत्वादि प्रकृति का निर्धारण करते हैं। यहाँ तक हम लोग ने बात कर लिया मन के बारे में, तो हमारा जो अतीन्द्रिय है वो खत्म होता। अब यहाँ से जो हमारे ज्ञानेंद्रिय हैं वो स्टार्ट होते हैं। तो ज्ञानेंद्रिय में सबसे पहले बताया गया कि हमारे पास पांच ज्ञानेंद्रिय होती हैं, ठीक है। तो पांच ज्ञानेंद्रिय में चक्षु, श्रोत्र, घ्राण, रसना और स्पर्शन, ये क्या है, पांच ज्ञानेंद्रिय हमारे शरीर में पाई जाती हैं। तो इन पांच इंद्रियों के अनेक अनेक पांच द्रव्य हैं, पांच अधिष्ठान हैं, पांच विषय हैं जिनके बारे में हम देखेंगे और जिसका इंट्रोडक्शन भी हम लोग ने शुरुआत में देखा था एज अ इंद्रिय पंच पंचक। अब सेकेंड आता है कि ये जो पांच इंद्रिय बताए गए हैं, इन पांच इंद्रियों के डिफरेंट डिफरेंट द्रव्य भी बताए गए हैं। जैसे पांच इंद्रियों के द्रव्य में जो श्रोत्रेंद्रिय है उसका द्रव्य ख बताया गया है, मतलब कि आकाश बताया गया है। वो इसी तरह स्पर्श इंद्रिय का वायु बताया गया है। चक्षुरेंद्रिय है उसका जो द्रव्य है वो ज्योति या फिर तेज बताया गया है, अर्थात अग्नि को बताया गया है। उसी तरह रसनेन्द्रिय का जो द्रव्य है उसको जल बताया गया है और घ्राणेन्द्रिय का द्रव्य पृथ्वी। मतलब जो हम लोग ने पांच इंद्रिय देखे हैं उनके अनुसार उनके पांच द्रव्यों का वर्णन यहाँ देखने को मिलता है। आगे आता है दैट इज द पंच जो ज्ञानेंद्रिय हैं उनके पांच अधिष्ठान होते हैं। जैसे चक्षुरेंद्रिय हैं उनकी जो अधिष्ठान है वो दोनों आंखें हैं। उसी तरह श्रोतेंद्रिय का अधिष्ठान दोनों कान है, घ्राणेन्द्रिय का अधिष्ठान दोनों नासिका छिद्र है, रसनेन्द्रिय का जीवा और स्पर्शनेन्द्रिय का त्वचा, ये अधिष्ठान माने गए हैं। मतलब कि चक्षुरेंद्रिय के कार्य आंखों द्वारा होते हैं, उसी तरह श्रोतेंद्रिय के कार्य कानों द्वारा होते हैं एंड घ्राणेन्द्रिय के कार्य नासिका छिद्र द्वारा तथा रसनेन्द्रिय का कार्य जीवा और स्पर्शनेन्द्रिय का कार्य त्वचा द्वारा होता है। मतलब कि यहाँ पे ये इंद्रियां क्या करती रहती है, अधिष्ठित रहती है, यहाँ पे पाई जाती है और इसी के द्वारा क्या होते हैं, उनके कार्य प्रशस्त होते हैं।
आगे हम बात करते हैं कि जो पांच ज्ञानेंद्रिय हम लोग ने देखा उनके पांच विषय भी देखने को मिलते हैं। जैसे जो श्रोत्र है मतलब जिसका अधिष्ठान कान है उसका विषय क्या है, शब्द है। उसी तरह त्वचा का विषय स्पर्श होता है तथा नेत्र का विषय रूप है एंड रसना का विषय रस है और घ्राण का विषय गंध है। मतलब ये जो पांच इंद्रिय हैं ये अपने अपने विषयों का ग्रहण करते हैं। तो ये जो पांच ज्ञानेंद्रिय बताए गए हैं वो अपने पांच विषय के साथ आते हैं, ये पांच विषयों का वो क्या करते हैं, ग्रहण करती हैं। अब पांच इंद्रिय बुद्धियों के बारे में बताया गया है कि जो पांच इंद्रिय हैं उनके कुछ बुद्धि होती है। जैसे चक्षुर इंद्रिय की बुद्धि होती है चक्षु बुद्धि, उसी तरह श्रोतेंद्रिय की बुद्धि श्रोत बुद्धि होती है, घ्राणेन्द्रिय की बुद्धि घ्राण बुद्धि और रसनेन्द्रिय की बुद्धि रसन बुद्धि तथा स्पर्शनेन्द्रिय की बुद्धि क्या होती है, स्पर्शन बुद्धि होती है। मतलब जब ये इंद्रिय अपने विषय का ग्रहण कर लेती हैं और उनका आत्मा के साथ संयोग होता है तो वहाँ पे कुछ बुद्धि का निर्माण होता है, ज्ञान का निर्माण होता है, उसी को क्या बोला गया है, बुद्धि ऑफ द पांच इंद्रिय बोला गया है। इस तरह से हर एक इंद्रिय के अपनी बुद्धि का निर्माण देखने को मिलता है। आगे हम बात करते हैं कि इंद्रियों की विषय ग्रहण क्षमता, मतलब अनुमान द्वारा जानने योग्य भी ज्ञानेंद्रिय जो हैं यद्यपि पंच महाभूतों के विकार के समुदाय रूप हैं। मतलब क्या बोला गया है कि जो हमारे पांच ज्ञानेंद्रिय हैं वो किससे बनी है, पंच महाभूत के विकार, मतलब पंच महाभूत के समुदाय से ही बनी है। फिर भी विशेष रूप से आँख में तेज, कान में आकाश, नासिका में पृथ्वी, रसना में जल और स्पर्शनेंद्रिय में वायु पाई जाती है। मतलब क्या बोला गया है कि जो हमारे ज्ञानेंद्रिय हैं वैसे तो सभी पंच महाभूतों से बनी है, लेकिन किस महाभूत की अधिकता है उसके अनुसार उनमें विषय ग्रहण की क्षमता है। जैसे जो आँख है उसमें क्या है, तेज महाभूत का अधिक होने से ये क्या करता है, रूप का ग्रहण करता है। तो इस प्रकार से किस महाभूत का अधिक है उसके अनुसार इनके अर्थ देखने को मिलते हैं। तो अब तक हम लोग ने जो भी देखा पंच ज्ञानेंद्रिय के बारे में कि इंद्रिय पंच पंचक, तो यहाँ पे तालिका के थ्रू टेबल फॉर्म में दिया है, ये इंपॉर्टेंट है, ये याद कर लेना है कि पांच इंद्रिय होते हैं, इस पांच इंद्रिय के पांच द्रव्य होते हैं, इस पांच द्रव्य जो पांच इंद्रिय हैं उनके पांच अधिष्ठान होते हैं तथा इनके पांच विषय और पांच बुद्धियां देखने को मिलती हैं। इसी को हम इंद्रिय पंच पंचक कहते हैं। अब नेक्स्ट आता है जो कि इंद्रिय के अतियोग, योग, अयोग और मिथ्या योग के बारे में बात करता है कि अगर जो इंद्रिय हैं अगर उनका विषय के साथ जो संयोग है उसमें अतियोग हो रहा है, योग हो रहा है, अयोग हो रहा है या फिर मिथ्या योग हो रहा है तो उससे क्या परिणाम देखने को मिलते हैं। तो क्या बोला गया है कि उक्त जो इंद्रिया है अपने अपने विषय के अतियोग, अयोग तथा मिथ्या योग से मन के साथ विकार को प्राप्त होकर अपनी अपनी बुद्धि के विनाश का कारण हो जाती हैं।
और ये जब भी अपने विषय के साथ समयोग युक्त मतलब प्रकृतिस्थ होती है तो वो अपनी अपनी बुद्धि का संतर्पण करती है। मतलब कि जब तक वो क्या रहेगा, सम्यक योग रहेगा तो प्रकृति बनी रहेगी, तो वहाँ पे ये इंद्रियां अपनी बुद्धि का निर्माण करेंगी। लेकिन वही इंद्रिय जब अपने विषय के साथ अतियोग, अयोग या फिर मिथ्या योग करेंगी तो वहाँ पे विकार या फिर विकृति उत्पन्न होगी, जिसके कारण ये इंद्रियों की बुद्धि नष्ट हो जाएगी। अब आता है मन के अतियोग आदि का विचार कि मन अगर अतियोग कर रहा है तो उससे क्या होगा। तो मन का विषय चिंत्य है, ठीक है, मन का कार्य क्या है, चिंतन करना है। अगर इसमें चिंतन विषय का संयोग, अतियोग और हीन योग तथा मिथ्या योग मन और मनो की बुद्धि की प्रकृति एवं विकृति में कारण होते। मतलब कि जब तक क्या होगा, अतियोग, हीन योग या मिथ्या योग होगा तो वहाँ पे विकृति निर्माण होगी, और वहीं पे सम्यक योग होगा तो वहाँ पे प्रकृति का निर्माण देखने को मिलता है। आगे बताया गया है कि जो मन सहित सारी इंद्रियां हैं उनको किस तरह से हमें स्वस्थ रखना चाहिए ताकि वो क्या हो, विकार युक्त न हो। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि जो मन सहित इंद्रिय हैं जो विकृति या फिर विकार युक्त नहीं हुई हैं, अर्थात अपनी अपनी प्रकृति में स्थित है, उनको होने वाले विकारों से बचाने के लिए निम्नोक्त उपाय करने चाहिए। जैसे कि इंद्रिय और उनके अनुकूल विषयों के सहयोग से तथा स्थिर बुद्धि से भली भांति विचार कर करके कर्मों को ठीक प्रकार से और देश काल आत्मा के गुणों के विपरीत गुण वाले आहार विहार आदि के सेवन से अपना हित चाहने वाले प्रत्येक मनुष्य का कर्तव्य है कि वह स्मृतिपूर्वक संपूर्ण सद्वृत्त का सदैव व्यवहार करे। तो यहाँ से देखिए अब सद्वृत्त का वर्णन आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या बताया गया है कि अगर हमें मन, जो अपने इंद्रिय हैं, जो मन है, उसको स्वस्थ रखना है तो हमें हमेशा क्या करना चाहिए, जो भी अनुकूल विषय है, जो भी देश काल आत्मा आदि के साथ हमारे लिए अच्छा है उसका विचार करके वही करना चाहिए तथा जो भी चीज़ें सद्वृत्त में बताई गई है उसका पालन करना चाहिए, उसका व्यवहार करना चाहिए। अब यहाँ से हमारे इस अध्याय का नया टॉपिक स्टार्ट होता है जो कि है सद्वृत्त वर्णन। अभी तक तो हम लोग ने अति इंद्रिय दैट इज द मन के बारे में तथा इंद्रियों ज्ञानेंद्रियों के बारे में पढ़ा। अब यहाँ से हम बात करेंगे सद्वृत्त के बारे में कि सद्वृत्त क्या बताता है कि किस तरह से हम विकारग्रस्त होने से बच सकते हैं, किन नियमों का हमें पालन करना चाहिए ताकि हमारा स्वस्थ बने रहे, हम किसी प्रकार से रोगग्रस्त न हो। इन सारी चीज़ों के बारे में सद्वृत्त हमें बताता है। तो यहाँ पे क्या बोला गया कि अगर सद्वृत्त का सेवन करता हुआ जो मानव है उनको दो प्रकार का लाभ मिलता है, ठीक है।
जो क्या करते हैं, सदव्रत को फॉलो करते हैं, उनको दो प्रकार का लाभ मिलता है। सबसे पहला लाभ ये मिलता है, आरोग्य लाभ रहता है, मतलब कि उसको जल्दी कोई भी बीमारी नहीं होती है। और दूसरा लाभ ये रहता है कि वो अपनी इंद्रियों पर विजय पा सकता है, मतलब कि जो द्वेष, इच्छा, मोह आदि राग जो आ जाते हैं, जो विकार शरीर में आ जाते हैं तथा हमारा जो इंद्रिय है जो अपने विषय के प्रति हमेशा मोहित रहता है, उन चीज़ों से हम क्या हो सकते हैं, दूर पा सकते हैं। तो इस, इस प्रकार से दो लाभ हमें बताया गया है सदव्रत का पालन करने से। तो बात करते हैं कि यहाँ पे संपूर्ण जो सदव्रत हो उसका उपदेश बताया जाएगा कि क्या-क्या चीज़ें हमें करनी चाहिए। तो सबसे पहले बोला गया कि जो देवता हैं, गाय है, ब्राह्मण, गुरु, वृद्ध है या फिर सिद्ध या फिर जो भी आचार्य लोग हैं, उनकी हमें पूजा करनी चाहिए। सेकेंड बोला गया है कि अग्नि की उपासना करें तथा जो प्रशस्त औषधि हैं उनका धारण करें। फिर बोला गया है दोनों समय क्या करना चाहिए, स्नान करना चाहिए तथा जो मलायन है, मतलब जहाँ से मल की प्रवृत्ति होती है उसको तथा पैरों को सदा हमेशा क्या करना है, स्वच्छ रखना है। और साथ ही साथ पक्ष में तीन से चार बार पाँच पाँच दिन पर केश, श्मश्रु, लोम तथा नखों को कटवाते रहना है। प्रतिदिन शुद्ध धुले और बिना फटे हुए वस्त्रों का धारण करना है तथा प्रसन्नचित रहना है और सुगंधित द्रव्यों का अनुलेपन करना है तथा सज्जनों के सदृश वेश धारण करना है। मतलब सज्जनों ने जिस प्रकार से वेश धारण करते हैं उनके अनुसार हमें भी क्या करना है, वेश धारण करना है। आगे बोला गया कि केशों को हमेशा संवार कर रखें, मतलब कंघी करना चाहिए। सिर, कान, नाक तथा पैरों के तलुओं में प्रतिदिन तेल डालें या लगाएं। जहाँ पे भी ख गुण है, मतलब कि जहाँ पे भी खाली जगह है, जहाँ पे भी वात बढ़ने के चांसेस हैं, वहाँ पे तेल का मर्दन करें। साथ ही साथ धूमपान करना चाहिए। दूसरे पहले बोलो उसके बाद मैं बोलूँगा, ऐसा इच्छा न रखता हुआ स्वयं पहले बोलने का अभ्यास रखें। मतलब हमेशा एटीट्यूड नहीं दिखाना, एगो नहीं दिखाना कि सामने वाला बात करेगा तभी मैं बात करूँगा। हमेशा टॉकेटिव रहना चाहिए। साथ ही साथ सुमुख रहे, हमेशा हंसता हुआ चेहरा रखें। दुर्गति में पड़े हुए व्यक्तियों की रक्षा करें। साथ ही साथ हवन करें, सोम योग आदि योग्यों को कराएं। साथ ही साथ चौराहों को प्रणाम करना चाहिए और कौवा आदि को बलि देने वाला, मतलब उनको रोज खाना खिलाने वाला, जो भी पक्षी हैं उनको खाना चारा डालने वाला तथा अतिथियों का सत्कार करने वाला और पितरों को साथ देना चाहिए। तो इस तरह से जो भी चीज़ें हमें डे टू डे लाइफ में फॉलो करनी चाहिए उन सारे चीज़ों के बारे में सदव्रत में बताया गया है। साथ ही साथ बोला गया है कि समय पर हित, परिमित तथा मधुर अर्थ कहने वाला, अपनी आत्मा तथा इंद्रियों को वश में रखने वाला, मतलब गलत चीज़ें नहीं करने वाला, हमेशा धर्म को पालन करने वाला, ईर्ष्या आदि में नहीं रहने वाला तथा फल के प्रति ईर्ष्या नहीं रखता, जो चिंता रहित जो रहता है, जो भय रहित रहता है, जिसमें लज्जा होती है, जो कुशल है, जो दूसरों को माफ़ कर देता है, दैट इज क्षमाशील है। साथ ही साथ धर्म कार्यों में जो आस्था रखता है, जो आस्तिक है, मतलब लोक परलोक में ईश्वर की संस्था को मानने वाला, मतलब जो ईश्वर को मानता हो, विनय हो, बुद्धि, विद्या, कुल तथा वय में जो वृद्ध एवं आचार्य हो उनकी उपासना करने वाला, मतलब कि उनकी पूजा करने वाला, उनको रिस्पेक्ट देने वाला, जो हमेशा क्या करे, छाता, दंड, मौली और जूता पहनने वाला हो और सामने चार हाथ की दूरी देखकर चलने वाला हो। इसके अतिरिक्त मंगल तथा सदाचार का अभ्यास करने वाला, जो गंदे वस्त्र, हड्डी, कांटे, अपवित्र वस्तु, केश, तुष, राख, कपाल, स्नान भूमि तथा बलि भूमि से दूर रहे, थकावट आने पर व्यायाम को छोड़ देने वाला तथा सभी प्राणियों को बंधु के समान मतलब अपने बराबर समझने वाला, क्रुद्धों को मानने वाला और भयभीतों को आश्वासन देने वाला, दीनों का सहायक जो हो, सत्य प्रतिज्ञ, शांति गुण विशिष्ट, दूसरे के कठोर वचनों को सहने वाला और क्रोध का नाश करने वाला एवं शांति को गुण समझने वाला और राग और द्वेष आदि मानसिक विकारों का विनाश करने वाला होना चाहिए। मतलब यहाँ पे बोला गया है कि ये सारी चीज़ें हमें डे टू डे लाइफ में फॉलो करनी चाहिए, तभी हमारे जो इंद्रियां हैं उनके मिथ्या योग, अयोग आदि नहीं होंगे और हम क्या होंगे, निरोगी रहेंगे, साथ ही साथ अपने इंद्रियों पे विजय पा सकेंगे। इसके अतिरिक्त सद्वृत्त में कुछ और चीज़ें बताई गई हैं कि जो हमें झूठ न बोलता हो, मतलब हमेशा सच बोलने वाला, जो पराये धन को न अपनाए, न लेने की इच्छा करे, साथ ही साथ दूसरे की स्त्री और दूसरे की स्त्री मतलब कि धन संपत्ति को प्राप्त करने की अभिलाषा न रखे, जो लड़ाई झगड़ा शत्रुता किसी से न करे, साथ ही साथ कोई भी पाप कर्म न करे और पाप कर्म करने वाले के साथ भी पाप व्यवहार न करे, साथ ही साथ दूसरों के दोषों को न कहे, मतलब कि चुगली न करे, दूसरे की गुप्त बातों को जानने का प्रयत्न जबरदस्ती न करे या फिर उसको किसी और को भी न बताए, अधार्मिक, राजद्वेषी, पागल, पतित और गर्भ को मार डालने वाले, क्षुद्र स्वभाव वाले और तथा जो दुष्ट पुरुष है उनके साथ नहीं बैठने वाला होना चाहिए। जो दुष्ट यान है उसमें न बैठे तथा जानू मतलब घुटने से जो कम नीचे वाला क्या है खाटन है या फिर आसन है उस पर नहीं बैठने वाला, और जिस पर बिस्तर न बिछा हो, तकिया न रखा और जो बहुत बड़ी तथा बहुत छोटी ऐसी शैया हो गई मतलब कि चौकी खटिया आदि जो हो गए उस पर न ही सोना चाहिए। पहाड़ की बहुत बहुत ऊंचाई पर चोटियों पर भ्रमण नहीं करना चाहिए, पेड़ों पर फालतू में नहीं चढ़ना चाहिए, पानी के तेज बहाव में डुबकी नहीं लगाए, अपने कुल में उत्पन्न महापुरुष को छाया का पैरों से अतिक्रमण न करे, मतलब किसी भी बड़े को पैर से न छुए, न ही उसके शैडो को पैर से छुए तथा नदी तट की छाया का सेवन नहीं करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें सदवृत्त में आती है कि ये सारी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। उसी के अनुसार दावा अग्नि मतलब कहीं पे फॉरेस्ट फायर है तो ऐसे स्थानों में न घूमें, बहुत ज़्यादा जोर से न हंसे, मतलब जो भी हमें डे टू डे लाइफ में है, जैसे कि ढक के हाथ लगाकर जमाई लेना चाहिए, छींक लेना चाहिए, हंसी को प्रारंभ नहीं करना चाहिए, साथ ही साथ उंगलियों को नहीं बजाना चाहिए, अस्थि प्रधान जो अंग है उनको रगड़ नहीं रगड़ना चाहिए, भूमि मतलब मिट्टी नहीं खोदना चाहिए अपने हाथों से, जो तृण है जो घास फूस है उसको उंगलियों से नहीं खींचना चाहिए। तो इस तरह से क्या क्या चीज़ें नहीं करना है वही बस बताया गया है। तो ये आप पढ़ सकते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बस आपको आएगा क्वेश्चन की सदवृत्त वर्णन के बारे में बताइए तो आप कोई भी पॉइंट उठाकर लिख सकते हैं। ऑफ कोर्स थोड़ा बड़ा आंसर होना चाहिए, तो आप क्या कर सकते हैं, इन सारे पॉइंट्स को एक बार रीड कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको क्वेश्चन आते हैं कि सदवृत्त के अनुसार भोजन की विधि किस प्रकार होनी चाहिए। तो इसमें क्या बोला गया है कि हाथ में रत्न धारण किए रहना चाहिए, बिना स्नान किए, बिना शुद्ध वस्त्र धारण किए, या फिर संध्या उपासना मतलब शाम का प्रेयर किए बिना, और देवताओं के लिए होम आदि किए बिना, और माता पिता को भोजन कराए बिना, जो गुरु हैं, अतिथि हैं, या फिर जो भी आश्रित हैं मतलब जो घर में आए हुए हैं, जो नौकर चाकर हैं, इनको खाना दिए बिना, और बिना सुगंधित पदार्थों को धारण किए या फिर माला आदि धारण किए बिना, हाथ पाँव या फिर मुख को धोए बिना, या फिर मुख को शुद्ध किए बिना मतलब गार्गलिंग आदि किए बिना, साथ ही साथ बिना उत्तर को मुख किए मतलब हमेशा खाते समय कहाँ उत्तर की ओर मुख करना है, तथा दूसरी ओर मन को न लगाकर मतलब हमेशा भोजन की तरफ मन लगाए रखे और उदासीन नहीं रहना है, मतलब खाते समय शोकहीन सैड नहीं रहना है। अशिष्ट, अशुचि और परिचर द्वारा लाए हुए पदार्थ मतलब कि जो अच्छे से सदाचार को नहीं मानता है, सही से साफ सफाई नहीं रखता हो, या फिर जो ऐसा अछूदित मतलब कि भूखा है, ऐसा जब नौकर कोई खाना लाए तो उसको नहीं खाना है। अपवित्र पात्र में रखा हुआ खाना, अनुचित स्थान में रखा हुआ खाना, असमय में और बहुत लोगों से संकीर्ण स्थान में मतलब बहुत ज़्यादा जहाँ पे पॉपुलेशन और क्राउड हो, बिना अग्नि को दिए, बिना मतलब चढ़ाए या फिर प्राक्षणीय जलों के बिना छिड़के और मंत्रों से अभिमंत्रित किए बिना और न निंदा करते हुए मतलब कोई भी खाने की बुराई न करते हुए तथा न प्रतिकूल शत्रु पुरुष द्वारा दिए हुए भोजन का सेवन करें, मतलब कोई अगर एनिमी दे रहा है तो ऐसे कंडीशन में भी उस भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अतिरिक्त जो मांस है, हरितक है या फिर सुखाए साग फल आदि भक्ष्य पदार्थों के अतिरिक्त जो पर्युषित मतलब जो बासी खाना है उसका सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ दही, मधु, लवण, सत्तू, घी इनको छोड़कर और जो भोज्य पदार्थ परोसे गए हों उनमें से कुछ न कुछ थाली में छोड़ देना चाहिए। ठीक है, ये सारी चीज़ें नहीं छोड़नी चाहिए, लेकिन इसके अतिरिक्त जो भी चीज़ें रहें उनको थोड़ा सा थाली में छोड़ देना चाहिए। इसके अतिरिक्त रात्रि में दही खाने से मना किया गया है और न ही सेतु खाने को बोला गया है। इसके अलावा भोजन के बाद न बहुत मात्रा में, न दो बार, न बीच बीच में क्या बोला है, पानी पीना है और दांतों से काटकर सत्तू का सेवन करने के लिए बोला है। मतलब दांत जब सत्तू का सेवन तो डायरेक्ट पीना नहीं है, उसको क्या करना है, खाने की तरह खाना है। तो ये सारी चीज़ें बताई जाती है सदवृत्त वर्णन में आहार के लिए। आगे बताया गया कि सदवृत्त वर्णन के अनुसार मल त्याग व्यक्ति किस तरह से मल का त्याग करना चाहिए। तो बोला है न टेढ़ा होकर छीके, न भोजन करे और न सोए। मतलब टेढ़े होकर छींकना भी नहीं है, भोजन भी नहीं करना है और सोना भी नहीं है। साथ ही साथ जब भी मल मूत्र का वेग मालूम हो तो अन्य आवश्यक जितने भी काम है उनको छोड़कर सबसे पहले क्या करें, मल त्याग करें। इसके अलावा जो वायु, अग्नि या जल, चंद्र, सूर्य, ब्राह्मण, गुरुजनों की ओर करके थूकना मना है और न ही पेशाब करें और न ही मार्ग के बीच में पशुओं के भांति पेशाब करना है। इसके अतिरिक्त बोला गया है जहां अनेक लोग रहते हों अथवा खड़े हो, भोजन के समय अगर जप हो रहा हो, होम हो रहा हो, या फिर जहाँ पे अध्ययन पढ़ाई हो रही हो, या फिर जहाँ पे बलि आदि पूजा हो रही है, या किसी प्रकार के मांगलिक कार्य हो रहे हो, तो ऐसे में बीच में थूकना नहीं चाहिए या खखारना नहीं चाहिए और नाक साफ भी बिल्कुल नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट आता है कि सदवृत्त के अनुसार स्त्रियों के साथ किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए। तो बोला गया कि जो भी स्त्री हो उसका अपमान नहीं करना चाहिए और न ही किसी स्त्री पे बहुत ज़्यादा विश्वास करना चाहिए और इनको बहुत ज़्यादा अपनी गुप्त चीज़ें भी नहीं बतानी चाहिए और इनको किसी भी तरह का पूरा अधिकार न दें। और जो रजस्वला मतलब कि जो ऋतुमती है या फिर जो रुग्ण मतलब कि बीमार लेडी है एंड या फिर जो अपवित्र अरुचिकर कुष्ठ आदि रोगों से जो पीड़ित हो तथा अप्रिय रूप वाली हो, मतलब दिखने में अच्छी न हो, अनिष्ट आचरण से युक्त हो, मतलब कि उनके जो बिहेवियर हो अगर अच्छे ना हो, जो अकुशल हो मतलब किसी तरह से कोई भी काम नहीं जानती हो, तथा अदक्षिण मतलब कोई भी विपरीत आचरण मतलब जो समाज के अनुसार अच्छा न हो वैसे आचरण करती हो, जो कि मैथुन की इच्छा न कर करने वाली हो और अपने पति को छोड़कर दूसरे पुरुषों को चाहती हो और दूसरे की स्त्री स्त्री योनि को छोड़कर अन्य जो पशु पक्षी हैं जैसे कुतिया आदि की योनि या फिर अयोनि मतलब गुद अथवा हस्त मैथुन आदि में, तथा जो ग्राम अथवा नगर का महान वृक्ष है या फिर जो आंगन चौराहा या बगीचा आदि है या शमशान में या फिर वध स्थान जहाँ पे जान ली जाती है, बलि दी जाती है, जलाशय, औषधालय, ब्राह्मण के घर के आसपास या फिर गुरु मतलब टीचर के घर के या फिर देव मंदिर, प्रातः काल और संध्या काल में अतिथि या फिर निश्चित तिथि मतलब जिस दिन कोई पवित्र दिन हो या फिर अपवित्र स्थिति में वाजीकरण औषध के सेवन करने से पहले बिना लिंग का उत्थान किए हुए, मतलब कि विदाउट इरेक्शन, और बिना भोजन किए और अधिक भोजन कर लेने पे या फिर उटपटांग शयन में और मल मूत्र के वेग होने पे, मतलब कि अगर वेग आए हैं या फिर शरीर में थकावट हो या व्यायाम किया हुआ हो या फिर उपवास की स्थिति में, तथा अगर शरीर क्या है क्लम से क्लांत है, पीड़ित है, ऐसी स्थिति में, और न बिना एकांत, मतलब कि जहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन है ऐसे स्थान प्राप्त हुए व्यवहार नहीं करना चाहिए। मतलब ऐसी जगह पे क्या है बिल्कुल भी व्यवहार या फिर मैथुन कर्म की क्रिया नहीं करनी चाहिए। आगे आता है दैट इज द सदवृत्त के अनुसार जो पूज्य जन है उनका समादर, मतलब जो भी पूजनीय लोग हैं उनको किस तरह से आदर करना चाहिए। तो जो भी सत्पुरुष तथा गुरुजन इनकी निंदा नहीं करनी चाहिए और अपवित्र स्थिति में रहकर अभिचार कर्म जैसे कि उच्चाटन, वशीकरण या फिर चैत्य, मतलब कि जो भी ग्राम एवं नगर का जो महान वृक्ष है जहाँ पे चबूतरा जिसको बोला जाता है, पूज्यों की पूजा तथा वेद आदि का स्वाध्याय अथवा अध्ययन आदि शुभ कर्मों को न करें। मतलब कि जब तक किसी भी बड़े पुरुष या फिर सत्पुरुष या गुरुजनों की निंदा तो बिल्कुल ही नहीं करनी चाहिए तथा अपवित्र स्थिति में रहकर हमें क्या करना है, स्वाध्याय, अध्ययन या फिर शुभ कर्मों को भी नहीं करना चाहिए। आगे आता है दैट इज सदरुत के अनुसार अध्ययन का निषेध, मतलब किस समय पे हमें अध्ययन नहीं करना चाहिए। तो बेसिकली अकाल में बिजलियों के चमकने पर, मतलब अगर बादल में बिजली चमक रही है तो ऐसे समय पे दिग्ध आ होने पर, मतलब चारों दिशाओं में आग लगी हुई है, ऐसी कंडीशन में ऑफकोर्स नहीं करेगा कोई। <laughs> उसके बाद आसपास में आग लग जाने पर एंड भूकंप होने पर, बड़े उत्सवों के अवसर पे, मतलब घर पे कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन चल रहा है तो ऐसे कंडीशन में, या फिर उल्कापात होने पर मेट्रॉइड्स गिर रहे हैं ऐसे कंडीशन में, सूर्य या फिर चंद्र ग्रहण हुआ हो ऐसी कंडीशन में, तथा अमावस्या के दिन और प्रातः एवं साय संध्या के समय गुरुमुख से उपदेश प्राप्त किए बिना, मतलब बिना टीचर के ज्ञान लिए बिना अध्ययन नहीं करना चाहिए। इसके अतिरिक्त हीन वर्ण युक्त वाक्य अधिक वर्ण या अधिक मात्रा युक्त वाक्य उच्चारण न करें, मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा क्या है मात्राएं हैं, ऐसे वर्ण का भी उपयोग करने से मना किया गया है। जो रुक्ष स्वर हैं या फिर विस्वर है, मतलब जिनमें स्वर नहीं है, या फिर जो अनवस्थित पद हैं, मतलब कि अनियमित पाठ करने वाले, तथा जो न बहुत जल्दी न देर करके न अवलंबित स्वर से न बहुत ऊंचे स्वर से और न अधिक अस्पष्ट स्वर से ही अध्ययन या फिर अभ्यास करें, मतलब चिल्ला चिल्ला कर ही नहीं या फिर बहुत धीरे धीरे ही नहीं और बहुत स्लो भी नहीं, इन तरीकों से क्या करना है, अभ्यास नहीं करना है। साथ ही साथ जिस दिन सूर्य ग्रहण हो, चंद्र ग्रहण हो, अमावस्या के दिन, या फिर आकाश में बिजली चमक रही हो या फिर उल्कापात हो रहा है या फिर आसपास आग लगी हो, तो ऐसे कंडीशन में भी अध्ययन करने के लिए मना किया गया है।
इसके बाद हम बात करते हैं कि मानसिक व्यवहार में सदवृत्त का क्या इंपॉर्टेंस है। तो क्या बोला गया कि धैर्य रहित ना हो, मतलब हमेशा क्या रखे, पेशेंस रखना चाहिए, उद्वत स्वभाव वाला, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी न करें, अपने अनुचरों को समय पर वेतन देने वाला, मतलब कि हमेशा अनुशासनीय बने रहें, डिसिप्लिन रहें, अपने लोगों पर विश्वास करने वाला, ट्रस्टफुल रहें, फेथफुल रहें और अकेले सुखी रहने का प्रयास न करें, अर्थात सबको सुखी रखकर स्वयं भी सुखी रहने की चेष्टा करें। मतलब सिर्फ खुद खुश न रहे, अपनी खुशी बांटने की कोशिश करें, साथ ही साथ दूसरों को दुख देने वाला आचार विचार का न हो, सभी पर विश्वास न करें और न सबको शंका की दृष्टि से देखें, न सदा सोच विचार में ही डूबे रहें। तो मतलब बोलना क्या चाहता है कि बहुत ज़्यादा भी किसी पे विश्वास नहीं करना है और एकदम अनफेथफुल भी नहीं रहना है या फिर अनट्रस्टफुल भी नहीं रहना है। तो ये सारी चीज़ें हमें मानसिक व्यवहार के थ्रू बताया गया है सदवृत्त वर्णन में। आगे आता है कि सदवृत्त में हवन विधि किस प्रकार करें। तो अपवित्र स्थिति में रहकर उत्तम गाय का घी, अच्छा तेल, कुश, सरसों की अग्नि में होम नहीं करना चाहिए और अपने प्रति शुभाशीर्वाद की आशा करता हुआ बहुत सारे मंत्रों का पढ़ना चाहिए, जैसे अग्नि मेरे शरीर से बाहर ना जाए, वायु मेरे प्राण की रक्षा करे, विष्णु मुझे बल दे। तो इस तरह से अनेक अनेक मंत्रों का उच्चारण करने के लिए बोला गया है, जैसे इंद्र मुझे वीर्य शक्ति प्रदान करें, शुभ जलों का मेरे शरीर में प्रवेश हो तथा अपोहिष्ठा इत्यादि मंत्र को पढ़कर जल स्पर्श करें, होठों तथा चरणों को दो बार जल से धोकर मस्तक पर पानी छिड़क कर और जल से अपने शारीरिक छिद्रों, हृदय एवं सिर पर भी जल स्पर्श करना चाहिए। मतलब पूरी तरह से साफ सफाई के साथ क्या करना चाहिए, हवन विधि आदि विधि में लिप्त होना चाहिए। इसके अतिरिक्त बताया गया कि सदवृत्त का उपसंहार किस प्रकार है। तो जो ब्रह्मचर्य है, ज्ञान है, दान है, मित्रता, दयालुता, हर्ष, उपेक्षा और प्रशम, इन सब में तत्पर रहना चाहिए। मतलब ये सारी चीज़ें हमेशा करनी चाहिए। जैसे ब्रह्मचर्य में हमेशा ब्रह्मचर्य का पालन करें, ज्ञान आदि जहाँ से भी मिले उसको लेना चाहिए, दान आदि करना चाहिए, मित्रता सबके साथ रखें, सब अपने अंदर काइंडनेस की भावना, दयालुता होना चाहिए, हर्ष हमेशा खुश रहें और उपेक्षा, जो लोग सही नहीं है या जिन चीज़ों से आपको दुख हो सकता है ऐसी चीज़ों की उपेक्षा करनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ों में हमेशा तत्पर रहने वाले इंसान को जो सदवृत्त में वर्णित दो लाभ है वो मिल सकते हैं। दैट इज़ कि हमें आरोग्य लाभ प्राप्त होगा, साथ ही साथ इंद्रियों पे विजय मिल पाएगी। तो इसी के साथ हमारा जो अष्टम अध्याय है दैट इज इन्द्रियोपक्रमणीय अध्याय जिसमें हम लोग ने देखा कि इंद्रिय के बारे में और सदवृत्त वर्णन के बारे में वो समाप्त होता है। होप आपको वीडियो समझा होगा। ऑफ कोर्स ये लेसन क्या है, शुरू में थोड़ा नॉलेजेबल है, थोड़ा कॉन्सेप्ट वाइज है। इंद्रिय जब तक आप पढ़ते हैं, अगर आप सदवृत्त स्टार्ट होता है तो सदवृत्त में बेसिकली आपको जो डेली बेसिक नॉलेज है वही लिखना है। तो आप अपने हिसाब से भी बस एक बार रीड आउट करने के बाद भी अपने मन से क्या कर सकते हैं, एग्जाम्स में लिख सकते हैं। बट पॉइंट्स लगभग क्या होने चाहिए, आसपास में सेम होने चाहिए। अगले वीडियो में हम नेक्स्ट अध्याय स्टार्ट करेंगे। सो वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको फर्दर वीडियो से रिलेटेड अपडेट्स मिलते रहें। एंड आप हमारे इंस्टाग्राम एंड टेलीग्राम हैंडल्स को भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेल हो जाएगा। वहाँ पे आपको notes related and videos related update provide हो जाते हैं।